दोस्तों, स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस काफी ज्यादा यूजर्स पसंद करते हैं क्योंकि स्टॉक एंड्रॉयड में जो UI होता है बहुत ही स्मूथ होता है और साथ ही में कोई भी एड्स आपको देखने को नहीं मिलती, किसी भी तरह की ब्लोटवेयर एप्लीकेशंस आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलती। और इसी को लेकर जो Xiaomi ने कुछ फोन्स जो है इंडिया में लॉन्च किए थे स्टॉक एंड्रॉयड पर, Mi A1, Mi A2, Mi A3 काफी ज्यादा पॉपुलर रहे हैं इंडिया में। लेकिन दोस्तों, अब Xiaomi ने जो है स्टॉक एंड्रॉइड का प्रोडक्शन बंद कर दिया है। इसके बाद स्टॉक एंड्रॉइड पे कोई भी फोन Xiaomi company launch नहीं करेगी। और अगर आप आज की डेट में स्टॉक एंड्रॉइड का फोन यानी कि Mi A3 लेना चाहते हो तो ये जो फोन है आपको नहीं मिलेगा। अमेज़न पर ये फोन जो है लॉन्च किया गया था, काफी ज्यादा पॉपुलर भी हुआ। लेकिन अगर आप अब स्टॉक एंड्रॉइड लेना चाहते हो तो Xiaomi का ये जो Mi A3 smartphone है अमेज़न पर आपको आउट ऑफ स्टॉक ही मिलेगा। 4GB 64GB वाला मॉडल भी देखेंगे तो नहीं मिलेगा, 6GB 128GB वाला मॉडल भी नहीं मिलेगा। तो Xiaomi ने जो है प्रोडक्शन बंद कर दिया है, जो पहले जो स्टॉक था उसे भी क्लियर कर दिया है। अब मुझे नहीं लगता कि Mi A3 आपको फिर से मिल सकता है। अगर आप फ्लिपकार्ट पर देखेंगे तो फ्लिपकार्ट पर मैंने 2 दिन पहले देखा था तो Xiaomi का Mi A3 6GB 128GB वाला वेरिएंट जो है वो अवेलेबल था, लेकिन उसकी प्राइस काफी ज्यादा बताई गई थी। फ्लिपकार्ट पर इसकी प्राइस 17,500 रुपए रखी गई है 6GB 128GB की प्राइस। तो ये आज की डेट में काफी ज्यादा प्राइस है Mi A3 की, और सिर्फ वही एक वेरिएंट फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल था। लेकिन अगर आप अमेज़न पर चेक करेंगे तो अमेज़न पर एक भी मॉडल आपको Mi A3 का नहीं मिलेगा। तो अब Xiaomi का यही कहना है कि जो भी स्टॉक है वो क्लियर कर देंगे, उसके बाद इन फोन्स का जो प्रोडक्शन है बंद और Xiaomi की A series भी बंद हो जाएगी। अगर हम बात करें Mi A4 की, जो कि इस साल इंडिया में लॉन्च होने वाला था, तो अभी पता नहीं है कि Xiaomi इस फोन को इंडिया में लॉन्च करेगी या नहीं करेगी। अगर फोन इंडिया में आ भी जाता है तो क्या वो MIUI पे रन करेगा, क्या वो स्टॉक एंड्रॉइड पे रन करेगा? तो ये सब बातें जो है ये काफी बात की बातें हैं। लेकिन अब स्टॉक एंड्रॉइड अगर आप पसंद करते हो तो Xiaomi के फोन्स आपको नहीं मिलने वाले। अब आपको अगर स्टॉक एंड्रॉइड लेना है तो नोकिया की तरफ जाना होगा, क्योंकि नोकिया के फोन्स भी काफी अच्छे होते हैं। लेकिन नोकिया से ज्यादा पॉपुलर इंडिया में Xiaomi company रही है। Xiaomi के कैमरा डिपार्टमेंट भी काफी अच्छे रहे हैं, फोन काफी अच्छे परफॉर्म करते हैं कैमरा डिपार्टमेंट अगर हम कहेंगे तो। और Xiaomi का इसी के लिए A series काफी ज्यादा पॉपुलर हो चुकी थी। Mi A1 बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हुआ था। Mi A2 जितना पॉपुलर Mi A1 से Mi A1 जैसा Mi A2 popular नहीं हुआ, लेकिन Mi A3 भी काफी ज्यादा पॉपुलर हुआ।
लेकिन अब ये जो है स्टॉक एंड्रॉइड के सारे फोन Xiaomi ने बंद कर दिए हैं। इसके पीछे का रीजन यही हो सकता है, Xiaomi को इन फोन्स की वजह से रेवेन्यू नहीं जनरेट कर सकती Xiaomi company, क्योंकि इसमें कोई भी एड्स नहीं आते, किसी भी तरह की दूसरी एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं होती और जिसकी वजह से Xiaomi company को हो सकता है लॉस, क्योंकि रेवेन्यू जनरेट नहीं होता, एड्स ही नहीं आएंगी तो रेवेन्यू नहीं बनता है। तो मुझे तो यही लगता है कि Xiaomi ने ये जो कदम उठाया है ये गलत है। अगर Mi A4 आ जाता है तो काफी अच्छी बात है स्टॉक एंड्रॉइड पर, अगर नहीं आता है तो हम कुछ नहीं कर सकते। आपके क्या इसके ऊपर ओपिनियन है मुझे कमेंट्स बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए। Xiaomi ने ये काम अच्छा किया या नहीं, Xiaomi ने ए सीरीज को जो है गुड बाय कर दिया है, आपको क्या लगता है कमेंट्स करके मुझे जरूर बताइए। आपको कौन सा एक्सपीरियंस ज्यादा अच्छा लगता है, स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस या तो दूसरा MIUI experience, comments में जरूर बताइए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली बार बहुत ही जल्द अपने नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।